हेलो एवरीवन, मैं शिल्पा, shilpacookingfood में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे साउथ इंडियन डिश idli और sambhar, जो कि बहुत आसान तरीके से बताएंगे और एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल में हम बताएंगे sambhar की रेसिपी। idli तो एकदम से सॉफ्ट बनेगी। अगर रेसिपी पसंद आएगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम idli के लिए चावल, मूंग दाल और मेथी को भिगो लेते हैं। यहाँ मैं ली हूँ आधा केजी चावल, एक पाव मूंग दाल और एक बड़ा चम्मच मेथी दाना। अब चावल को हम अच्छे से धो लिए हैं। अब इसमें हम पानी डाल के दो से तीन घंटा इसे हम भिगोने के लिए रख देंगे। तीनों में हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल देंगे और दो तीन घंटे हम इसे छोड़ देंगे, ये अच्छे से भीग जाएगा। तो ये देखिए, दो से तीन घंटे के बाद चावल, मेथी और मूंग दाल एकदम अच्छे से भीग चुका है। ये देखिए, दबा दबा के देखती हूँ मैं, दबा रही हूँ तो अच्छे से टूट गया। अब इसे हम एक ग्राइंडर जार में डाल के पीस लेंगे। तो यहाँ मैं थोड़ा सा चावल डाल दे रही हूँ, साथ में मेथी डाल के थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे और इसे हम अच्छे से पीस लेंगे। बस अब एक बड़े बर्तन में हम बैटर को डाल देंगे। इसी तरह हम जो मूंग दाल बचा था उसे भी हम ऐसे ही पीस लेंगे। बस ये भी पिस गया, इसको भी इसके अंदर डालेंगे और जो ग्राइंडर जार में थोड़ा सा लगा हुआ है उसमें पानी डाल के अच्छे से हम धो के वापस से idli वाले बैटर में डाल देंगे और चम्मच से इसे हम मिला देंगे। ये देखिए, अच्छे से हम इसे फेंट देंगे। फेंट के इसे हम ढक के दो दिन तक हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। जैसे ये मैं, अ, सुबह सुबह इसे मैं भिगो रही हूँ तो इसे मैं अगले दिन शाम को मैं बनाऊँगी। तो ये देखिए, दूसरे दिन शाम को ये कितने अच्छे से फूल चुका है। ये देखिए कितने बढ़िया से ये फूला हुआ है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे बस, क्योंकि, अ, बैटर बहुत गाढ़ा हुआ था तो इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, इसे लिक्विड बनाएंगे। अब थोड़ा सा हम नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला देंगे। इसमें कोई इनो, कोई सोडा कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। बस idli को बनाने के लिए दो दिन पहले से इसे भिगो के हम रख देंगे। ये बैटर बन के रेडी हो गया है। अब चलते हैं हम sambhar बनाने। तो यहाँ मैं तुअर दाल को, मतलब अरहर की दाल को एक घंटे पहले ही मैं भिगो के रख दी थी। ये एकदम अच्छे से फूल चुका है। ये देखिए, ये एक पाव अरहर की दाल है। अब इसमें मैं डालूंगी थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे इसमें हम नमक। नमक कम डालें क्योंकि नमक बाद में भी ऐड करना है। अब हम कुकर को बंद करके इसमें तीन सीटी हम लगाएंगे। तीन सीटी में ही अच्छे से दाल पक जाएगी। एकदम अच्छे से दाल नहीं पकाना है, थोड़ा सा ये खड़ा खड़ा ही दाल रहना चाहिए बस। अब यहाँ हम सब्जियाँ देख लेते हैं। तो यहाँ मैं ली हूँ थोड़ा सा, अ, कद्दू, थोड़ी सी लौकी, थोड़ी सी आलू, थोड़ा सा मूली है, गाजर है और थोड़ा सा हम लिए हैं बैगन और ये टमाटर है। मेरे पास सहजन नहीं था, आपके पास सहजन हो तो वो ज़रूर डालें। अब यहाँ एक कढ़ाई रखे हैं, इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा तेल। तेल जब गर्म हो जाएगा तो इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ी सी मेथी दाना, आधा छोटा चम्मच मेथी दाना चटक जाएगा। उसके बाद हम डाल देंगे एक चम्मच इसमें राई।
तो ये देखिए मेथी दाना चटक गया। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा राई, साथ में डालेंगे चार सूखी मिर्च लाल वाली, थोड़ा सा डालेंगे हींग और हम थोड़ा सा इसमें डाल देंगे कढ़ी पत्ता। कढ़ी पत्ता आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग डालें, किसी किसी को कढ़ी पत्ता ज़्यादा नहीं पसंद आता है। तो अब इसमें हम डाल देंगे प्याज और प्याज को हम दो से तीन मिनट भून लेंगे। एकदम अच्छे से प्याज नहीं भूनना चाहिए कि मतलब एकदम लाल हो जाए, ऐसा नहीं भूनना है, बस सॉफ्ट हो जाए इतना ही प्याज को भूनना है। बस इसे हम चलाते रहेंगे और एक से दो मिनट में ही प्याज अच्छे से भुन जाएगा। तो ये देखिए प्याज एकदम बढ़िया से भुन गया। अब इसमें हम डाल देंगे टमाटर, इसको भी हम चला लेंगे और टमाटर को भी हम एकदम अच्छे से गला लेंगे। टमाटर को चलाते रहें। ये देखिए टमाटर भी एकदम अच्छे से गल गया। अब इसके अंदर डाल देंगे हम सब्जियां, जो भी सब्जियां हम काट के रखे थे वो सब्जियों को हम इसमें ऐड कर देंगे। बस सारी सब्जियां मैं डाल दी हूँ। अब इसे हम चला लेंगे और दो से तीन मिनट तक हम सब्जियों को अच्छे से भून लेंगे। इसके साथ ही बस चलाते हुए हम सब्जियों को भूनेंगे। सब्जियां भुन गई हैं। अब इसमें हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच sambhar मसाला, आधी छोटी चम्मच डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे हम धनिया पाउडर और थोड़ा सा डालेंगे हम नमक। नमक हम दाल में भी डाल रखे हैं तो याद रहे यहाँ नमक कम डालें, मतलब दोनों जगह बैलेंस करके नमक डालें। बस अब इसे हम चलाएंगे और अच्छे से मसालों को हम भून लेंगे सब्जियों के साथ। तो ये देखिए इसे चलाते रहें और मसालों को अच्छे से हम भूनेंगे। तो यहाँ मसाला अच्छे से भुन गया है। अब इसमें हम डाल देंगे इमली के पल्प। तो इमली को मैं गर्म पानी में भिगो के रखी थी, इसे मैं निचोड़ के अच्छे से छान ली हूँ। तो यहाँ मैं पाँच से छः चम्मच इसमें इमली का पल्प डाल रही हूँ खट्टे के लिए। बस अब इसे हम अच्छे से चला लेंगे। जब ये एकदम से बढ़िया से भुन जाएगा तो इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी। पानी ज़्यादा ना डालें, बस आ, आधा कप पानी हम इसमें डालेंगे और चला के हम इसे ढक के एकदम बढ़िया से पकाएंगे। बीच बीच में आप चलाते रहें ताकि सब्जियां अच्छे से मैश हो जाए। तो ये देखिए दस मिनट के बाद कितने अच्छे से सब्जियां मैश हो गई हैं। ये देखिए चलाते रहें और मैश करते रहें। एकदम अच्छे से सब्जियां एक में मिल गई हैं और ये अच्छे से पक भी गया है। अब इसमें हम जो दाल बना के रेडी किए थे वो दाल ऐड कर देंगे। याद रहे कि दाल थोड़ी सी खड़ी खड़ी ही रहे, एकदम अच्छे से ना पके। बस इसे चला देंगे और एक उबाल आने के बाद गैस हम बंद कर देंगे। ये देखिए एक उबाल इसमें आ गया है। अब हम गैस को कर देंगे बंद और इसे करेंगे साइड में। अब हम चलते हैं इडली बना लेते हैं। बस देखिए कितना बढ़िया sambhar बन के रेडी हो गया है। यहाँ मैं पानी रख दी हूँ स्टीम होने के लिए ढक्कन लगा के। अब यहाँ हम इडली वाले प्लेट्स लेंगे, इसमें थोड़ा थोड़ा सा हम ऑयल डाल देंगे और ऑयल को हम अच्छे से हाथों से ये देखिए फैला लेंगे, लगा देंगे।
दोनों प्लेट में हम अच्छे से तेल को लगा देंगे। अब जो इडली का बैटर हम रेडी किए थे ना, वो हम थोड़ा थोड़ा इसके अंदर डाल देंगे। एकदम आराम से डालें, चारों तरफ फैलना नहीं चाहिए। दोनों प्लेट में हम इडली को अच्छे से डाल देंगे, इडली का जो बैटर बना के रखे थे। ये देखिए दोनों प्लेट में मैं डाल दी हूँ। यहाँ पानी एकदम अच्छे से स्टीम हो गया है, आप देख सकते हैं। अब इसमें हम प्लेट्स को लगा देंगे ऐसे और ऊपर से हम इसे ढक देंगे। ढक के हम इसे 10 से 15 मिनट एकदम अच्छे से पकाएंगे। 15 मिनट हो चुका है। अब एक टूथपिक लेंगे और इसके अंदर डाल के देखेंगे, अगर ये इसमें चिपक रहा है, लग रहा है, तो इसका मतलब नहीं हुआ है। तो ये देखिए इसमें चिपका बिल्कुल नहीं है। तो इडली बन के रेडी हो गई है। अब हम प्लेट्स को बाहर निकाल लेंगे और इसे थोड़ा सा हम ठंडा कर लेंगे। दोनों प्लेट्स को हम बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए 2-3 मिनट बाद ये ठंडा हो गया है। अब इसे आप चम्मच या स्पैचुला जो भी है उससे आराम से ये निकल जाता है, उसी से आप इसको निकाल लें। तो ये देखिए कितनी बढ़िया इडली बनी है और बहुत ईजिली ये निकल जा रहा है। तो हम दोनों प्लेट में जितनी भी इडलियाँ हैं उसे हम निकाल लेंगे। उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। देखिए दोनों प्लेट की इडलियाँ निकल गई हैं। अब इसे हम sambhar और नारियल की चटनी के साथ सर्व कर रहे हैं। नारियल की चटनी की रेसिपी अगर आपको चाहिए तो मेरे चैनल पे अवेलेबल है, आप वहां जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया, कितना लाजवाब लग रहा है देखने में। तो आप लोगों को रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा और अच्छी लगेगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अब हम एक इडली को तोड़ के दिखाते हैं कि कितनी जालीदार बनी है। ये देखिए कितना स्पॉन्जी और कितना जालीदार बना है। तो बनाओ, खाओ, एंजॉय करो। Thank you, thanks for watching.